एविडेंस लॉ लेक्चर के इस वीडियो सीरीज में आज हम section seven of law of evidence के बारे में बात करेंगे with proper notes, examples and case laws. Section seven basically क्या कहता है? सेक्शन सेवन कहता है कि facts which are occasion, cause, effect of fact in issue are relevant. यानी कोई भी फैक्ट जो कि फैक्ट इन इशू के रिलेशन में occasion, cause, effect की तरह एक्ट करता है वो रेलेवेंट माना जाता है। हम chapter two of law of evidence से डील कर रहे हैं। हम जानते हैं कि chapter two basically relevancy of facts के बारे में बात करता है और इससे रिलेटेड जो सेक्शंस हैं वो है सेक्शन फाइव से लेकर के फिफ्टी फाइव तक। हमने सेक्शन सिक्स कवर कर लिया जिसमें हमने ये जाना कि वो सभी फैक्ट्स जो सेम ट्रांजैक्शन के पार्ट माने जाते हैं वो रेलेवेंट फैक्ट होते हैं। सेक्शन सिक्स को हम डॉक्ट्रिन ऑफ रेस जस्टी भी कहते हैं। तो अगर आपको section six in detail with proper notes, examples and case laws समझना है तो आप मेरे इस वीडियो को रेफर कर सकते हो। आज हम सेक्शन सेवन के ऊपर बात करेंगे with proper notes and examples. ठीक है, तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। इस वीडियो को अगर आप एंड तक देखते हो तो इस पर्टिकुलर सेक्शन से आपको कोई भी डाउट्स नहीं रहेगा और लॉ ऑफ एविडेंस जिसे आप हार्ड मानते हो वो आपको इंटरेस्टिंग लगने लगेगा अगर आप इस वे में पढ़ोगे तो। चलिए शुरू करते हैं। तो सेक्शन सेवन बेसिकली यही कहता है कि facts which are occasion, cause, effect of fact in issue वो क्या है, रेलेवेंट है, राइट। सबसे पहले हमें तीन वर्ड्स के मीनिंग को समझना है। आप चाहो तो नोट कर सकते हो अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए, राइट। देखो, एक है occasion, एक है कॉज और एक है इफेक्ट। देखो तीन वर्ड्स हैं, इन तीन वर्ड्स के मीनिंग को सबसे पहले हमें समझना है, तभी हम इस पर्टिकुलर सेक्शन को समझ पाएंगे। अच्छा, occasion का मतलब क्या है? Occasion का मतलब होता है अवसर। आप इसे अपॉर्चुनिटी भी कह सकते हो।
ठीक है, जैसे तो Occasion का मतलब क्या है? देखो Occasion का मतलब है कि एक पर्टिकुलर टाइम में किसी पर्टिकुलर चीज का होना Occasion कहलाता है, राइट। तो आप लिख सकते हो कि happening of a happening of a particular thing in a particular period of time क्या कहलाएगा? Occasion कहलाएगा। जैसे मान लो कि तीस अक्टूबर नाइनटीन नाइंटी एट को मेरा जन्म हुआ, ये मेरा रियल डेट ऑफ बर्थ है, राइट। अच्छा, तो हर साल मैं थर्टी अक्टूबर तीस अक्टूबर को क्या करता हूं, अपना बर्थडे सेलिब्रेट करता हूं। तो यानी ये जो पर्टिकुलर डेट है थर्टी अक्टूबर, इस पर्टिकुलर डेट पर मैं अपना बर्थडे सेलिब्रेट करता हूं। It is what? It is occasion. यानी इस पर्टिकुलर डे पर, इस पर्टिकुलर टाइम के आने पर मैं क्या करता हूं, अपना बर्थडे सेलिब्रेट करता हूं। यानी एक एक्टिविटी की जाती है इस पर्टिकुलर डेट पर ही, राइट। तो थर्टी अक्टूबर क्या है? It is occasion for me to celebrate my birthday, right. अब देखो ये जो Occasion है ये दो टाइप्स के हो सकते हैं। हो सकता है एक रेगुलर Occasion, एक रेगुलर Occasion हो सकता है, राइट। एक हो सकता है स्पेसिफिक या special occasion, right. Regular occasion क्या है? जैसे मानो कि Mister A is fond of walking in a park at sharp five A M. Mister A daily सुबह पांच बजे पार्क में टहलने के लिए जाते हैं, राइट। तो मिस्टर ए क्या करते हैं? डेली सुबह पांच ए एम पे, पांच बजे क्या करते हैं? पार्क में टहलने के लिए जाते हैं। तो यानी सुबह पांच बजे मिस्टर ए कौन सी एक्टिविटी करते हैं? वॉकिंग। यानी सुबह पांच बजे वो एक पर्टिकुलर एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, this is the occasion. ये क्या है? Occasion है। और चूंकि ये रेगुलर बेसिस पर करते हैं तो ये क्या है? रेगुलर Occasion है, राइट। अब देखो एक होता है स्पेशल Occasion। स्पेशल Occasion क्या होता है? जो साल में एक बार आता है, जैसे जब मैं अपना बर्थडे सेलिब्रेट करता हूं हर साल थर्टी अक्टूबर को, तो मैं अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करता हूं, हम साथ में बैठते हैं, हम पार्टी करते हैं, एंजॉय करते हैं, बातें करते हैं। तो यानी हम फ्रेंड्स उस दिन एक साथ होते हैं, बातें करते हैं। किस दिन? थर्टी अक्टूबर के दिन। तो ये जो तीस अक्टूबर है, तीस अक्टूबर का ये डेट हमारे लिए एक Occasion की तरह है जिसे हम सेलिब्रेट करते हैं। जैसे मान लो दिवाली, दिवाली के दिन आप अपने दोस्तों से मिलते हो, राइट, या दिवाली के दिन आप कोई स्पेसिफिक चीज करते हो, या होली या वेडिंग। तो सिंपल सा मतलब यह है कि जो Occasion है वो दो टाइप्स के हो सकते हैं, एक रेगुलर Occasion और दूसरा स्पेशल Occasion, राइट। ये सभी बेसिक चीजें हैं इस पर्टिकुलर सेक्शन को समझने के लिए, ठीक है। तो ये है Occasion. Occasion का मतलब हमने जाना कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में किसी पर्टिकुलर चीज का होना Occasion कहलाता है। कंफर्म? चलिए अब हम आते हैं कॉज। कॉज क्या है? देखो, what is cause. Cause का मतलब होता है कारण, रीजन। कॉज, देखो कॉज का मतलब क्या है? कॉज का मतलब है रीजन। मान लो मैं कहता हूं कि short circuit was the cause behind fire in a mobile shop. एक मोबाइल शॉप में जो आग लगने का कारण था वो शॉर्ट सर्किट था। अब ये कंफर्म हो चुका है। तो ये जो शॉर्ट सर्किट है, ये जो शॉर्ट सर्किट है, it is what? It is the reason, it is the cause behind fire in mobile shop. अब जैसे मान लो ए ने बी का मर्डर किया, what was the cause behind killing B? B को मारने के पीछे कारण क्या था? तो कारण यही था कि ए और बी के बीच दुश्मनी थी। बी ने किसी समय ए को मारने की कोशिश करी थी लेकिन ए बच गया था। तो उसी चीज का बदला लेने के लिए ए ने बी को मार डाला। तो this is what, this is the cause, यही कारण था बिहाइंड किलिंग बी, राइट। तो ये है कॉज। तो cause means reason behind doing anything, किसी भी चीज को करने के पीछे का रीजन क्या है वो कॉज कहलाता है। क्लियर? अच्छा, इफेक्ट क्या है? What is effect? Effect का मतलब होता है रिजल्ट।
अब जैसे मान लो कि शॉर्ट सर्किट क्या था, it was the cause behind fire in mobile shop. तो मोबाइल शॉप में जो आग लगा वो आग क्या था, इफेक्ट था, वो रिजल्ट था बिहाइंड this short circuit. या अगर मैं एक और एग्जांपल लूं तो मान लो हम जानते हैं कि cigarette smoking is injurious to health and it causes cancer. तो यानी ये जो सिगरेट पीना है it is the cause behind cancer, right. तो ये है cause and cancer. Cause means reason और इफेक्ट मींस रिजल्ट, राइट। तो opportunity, cause, effect, I think आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो सेक्शन सेवन क्या कहता है, बेसिकली सेक्शन सेवन यही कहता है कि एनी फैक्ट, कोई भी फैक्ट which clarifies, जो क्लैरिफाई करता हो, which clarifies occasion, cause, effect, opportunity, state of things of fact in issue are relevant. वो क्या है, रेलेवेंट है। तो कोई भी फैक्ट जो फैक्ट इन इशू को लेकर के occasion, cause, effect, opportunity and state of things के तरह एक्ट करता हो, उन सभी फैक्ट्स को हम रेलेवेंट मानेंगे। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि सेक्शन सेवन में हम occasion, cause, effect, opportunity and state of things के बारे में बात करेंगे in relation to fact in issue, right. चलिए एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लो आपके बेरक में दिया है ये example, the question is whether A robbed B.
क्या ए ने बी को लूटा? तो कह रहा है कि the fact that shortly before robbery, उस लूट के होने के कुछ समय पहले B went fair with money, B जो था वो मेले में गया था मनी के साथ, पैसे थे उसके पास। बी ने उन पैसों को एक थर्ड पर्सन के सामने शो किया और ये कहा कि देखो मेरे पास आज कितने पैसे हैं। वो एक्साइटमेंट में ये एक्टिविटी करता है और बाद में वही पर्सन उसे लूट लेता है। तो बी का कोर्ट में ये कहना कि मैं मेले में गया हुआ था और मैंने पैसे दिखाए थे इस पर्टिकुलर पर्सन को और शायद इसी ने मुझे लूटा है, तो बी का ये कहना क्या है, रेलेवेंट है। तो आइए समझते हैं, ये Occasion से जुड़ा हुआ एक एग्जाम्पल है। अब देखो, B went in a fair, right, he showed money to a third person, he was robbed by B, right? तो B ने, sorry, he was robbed by A, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है ना, whether A robbed B, whether A robbed B, क्या A ने B को लूटा है? देखो समझो, कह रहे हैं कि B जो था वो एक मेले में गया हुआ था, उसके पास बहुत पैसे थे और उसने उन पैसों को किसी थर्ड पर्सन के सामने शो किया था। ये कहा था कि देखो मेरे पास आज कितने पैसे हैं, एक समय था जब मेरे पास कुछ नहीं था, आज मेरे पास इतना पैसा है। समय चेंज होते हुए देर नहीं लगती है, और वो एक्साइटमेंट में ये चीज करता है। तो बी का ये एक्ट एक पर्टिकुलर टाइम में एक पर्टिकुलर चीज करना, यानी मेले में गया और उसने पैसे शो किए, ठीक है। तो बी का ये जो Occasion है वो एक अपॉर्चुनिटी की तरह लगी किसको, ए को, और ए ने बी को लूट लिया। तो ये क्या है, occasion है, राइट, और ये क्या है, रेलेवेंट है। अगर बी ये कहता है कि हाँ मैंने ये ये चीज किया था और मैंने ये चीज बी के सामने करी थी, किसने मुझे लूटा मैंने ये तो नहीं देखा, लेकिन इन फैक्ट्स के बेसिस पे जरूर बी ने ही ये काम किया होगा, तो ये क्या है, रेलेवेंट है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये इलस्ट्रेशन आपके बेयर एक्ट में दिया है। आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जांपल लेते हैं। Occasion से जुड़ा हुआ ये भी इलस्ट्रेशन है। चलिए हम एक केस लिखते हैं, R versus Donelan, L A N, R versus Donelan. ये केस है आपका occasion से जुड़ा हुआ। अब जैसे आज का मौसम बहुत अच्छा है, ठीक है, बादल लगे हुए हैं, तो ये क्या है, ये मेरे लिए अपॉर्चुनिटी की तरह है कि मैं वीडियोस बनाऊं, राइट। ये मेरे लिए occasion की तरह है कि मैंने इस पर्टिकुलर टाइम में क्या क्या वीडियो बनाया, राइट। तो केस है आपका आर वर्सेस डोनेलन। इसमें क्या था कि विक्टिम सफर्ड फ्रॉम कॉन्स्टिपेशन, जो विक्टिम था उसे कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम था और वो रोज रात में सोने से पहले पिल्स, टैबलेट्स लिया करता था। जो एक्यूज था, he was aware of his habit, वो विक्टिम के उस हैबिट को जानता था। एक रात उसने वो जो बॉटल था जिसमें पिल्स रखे हुए थे, उन पिल्स को हटा के उसमें पॉइजन वाला टैबलेट डाल देता है। विक्टिम रोज की तरह रात में सोने से पहले, क्योंकि बहुत थक गया रहता है, तो वो जाता है जहां वो दवाइयां रखता था, वहां से दवाई उठाता है, निकालता है और खा लेता है, और as a result he was dead, वो मर जाता है। तो यानी यहां पे जो एक्यूज्ड है वो विक्टिम के उस हैबिट को जानता था कि वो रोज रात में इतने समय पे क्या करता है, दवाई लेता है। तो उसका ये जो एक्टिविटी था, ये जो occasion था कि एक पर्टिकुलर टाइम में एक पर्टिकुलर चीज करना, ये एक्यूज्ड को अपॉर्चुनिटी की तरह लगता है और वो क्राइम कमिट कर देता है, ठीक है। तो ये केस आप लिख सकते हो R versus Donelan. Victim suffered from constipation, victim suffered from constipation, died. Accused knew his habit of taking pills daily in night. He placed he placed poison in place of those pills. Accused took those pills and died. तो यानी विक्टिम का ये जो पर्टिकुलर एक्टिविटी है, रोज रात में इस टाइम से इस टाइम के बीच सोने से पहले पिल्स लेना और सो जाना, ये जो विक्टिम का एक्टिविटी था वो एक्यूज्ड के लिए एक अपॉर्चुनिटी की तरह लगा और उसने क्या किया, उसने ऑफेंस कर दिया। ठीक है, तो ये Occasion से जुड़ा हुआ आपका एक लीडिंग केस है आर वर्सेस डोनीलैंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमने Occasion देख लिया, अब हम कॉज से जुड़ा हुआ एक केस देखते हैं। कॉज मतलब कॉज मतलब रीजन बिहाइंड डूइंग एनीथिंग, किसी भी चीज को करने के पीछे का क्या रीजन था। जैसे short circuit was the reason behind fire in a mobile shop. देखो केस है हमारे पास आर वर्सेस रिचर्डसन का। इसमें क्या था, ये कॉज से जुड़ा हुआ केस है। Cause, accused knew when she became alone in house. Accused ये जानता था कि वो लड़की कब घर में अकेली रहती है, तो ये क्या है, एक Occasion है उसके लिए, राइट। एंड वो जो लड़की थी, she was pregnant by him.
तो अक्यूज्ड ये जानता था कि इस समय से लेकर के इस समय के बीच लड़की घर में अकेली रहती है, and because she was pregnant, तो उसने अपने कैरेक्टर को, अपने रेपुटेशन को बचाने के लिए क्या करता है, उस पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में जाता है और लड़की का मर्डर कर देता है। जब उससे पूछा जाता है कि why he committed murder, why he killed that girl, तो वो बताता है कि she was being pregnant by me और मैंने अपने रेपुटेशन, मैंने अपने कैरेक्टर को बचाने के लिए उसका मर्डर कर दिया। ठीक है, तो ये कॉज से जुड़ा हुआ एक केस था। देख लो आप case R versus Richardson, R versus Richardson. Accused knew, accused knew when she became, when she became alone in her house, she was pregnant by him. It created an opportunity for him to kill her because he wanted to save his character, reputation. ठीक है, ओके, तो ये केस हो गया। अब हम इफेक्ट से जुड़ा हुआ एक इलस्ट्रेशन देख लेते हैं। इफेक्ट से जुड़ा हुआ एक इलस्ट्रेशन। तो Occasion हमने देख लिया, हमने कॉज देख लिया, अब हम इफेक्ट से जुड़ा हुआ एक इलस्ट्रेशन देख लेते हैं। देखो effect, the question is whether A murdered B, क्या ए ने बी का मर्डर किया है? ए के ऊपर ये एलिगेशंस हैं कि ए ने बी का मर्डर किया है। तो ये क्वेश्चन है कि क्या सच में ए ने बी का मर्डर किया है या बी ने खुद सुसाइड कर लिया है। तो ये कहता है कि marks on the ground where murder was committed produced struggle near the place. तो कह रहा है कि देखो कि whether Effect से जुड़ा हुआ एक इलस्ट्रेशन है आपका, वेदर ए मर्डर्ड बी। तो कह रहा है कि जिस जगह पे बी का डेड बॉडी मिला है उसके आसपास में कुछ मार्क्स मिले हैं जो क्लियरली ये शो कर रहे थे कि ए और बी के बीच शायद स्ट्रगल हुआ है, राइट। जो चीजें थी, जो स्टेट ऑफ थिंग्स थे, वो बिखरे पड़े थे। तो ये जो स्टेट ऑफ थिंग्स हैं वो क्लियरली इसी ओर इशारा कर रहे हैं कि कुछ ना कुछ ए और बी के बीच हुआ था, जिसके वजह से क्या हुआ, ए ने बी का मर्डर कर दिया, राइट। तो यहां आप लिख सकते हो कि marks on the ground, marks on ground produced by struggle, produced by near the place where murder being committed are relevant. क्या है? Relevant. ठीक है, यानी हम कह सकते हैं कि शायद A और B के बीच स्ट्रगल हुआ था, इन दोनों के बीच झगड़ा हुआ था, और शायद A और A B को मारना चाहता था और B क्या कर रहा था, अपने आप को बचा रहा था, डिफेंड कर रहा था, जिसके वजह से जो चीजें थी वो बिखरी पड़ी थी, राइट। तो इन दोनों के बीच का जो स्ट्रगल है उसका इफेक्ट क्या है, marks on the ground, right. तो ये क्या इफेक्ट का जुड़ा हुआ एक इलस्ट्रेशन है। चलिए, तो I hope कि सेक्शन सेवन क्या है वो आपको समझ में आ गया होगा। Section seven basically occasion, cause and effect के बारे में बात करता है in relation to fact in issue are relevant, right. आइए, तो आप लिखोगे कैसे सेक्शन सेवन को, आइए उसे हम समझ लेते हैं। ऐसे पूरा यूट्यूब पे आपको कहीं लेक्चर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर अगेन ये एफर्ट्स आपको अच्छे लगते हैं, मेरे वीडियोस आपको किसी भी मैनर में हेल्प करते हैं, तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए और इस चैनल को ग्रो करिए। देखो, आप लिखोगे कि those facts which are either, वो सभी facts which are occasion, cause and effect of fact in issue are relevant. Those facts which are connected to fact in issue are relevant in following situations. तो वो सभी फैक्ट्स जो कि फैक्ट इन इशू से कनेक्टेड हैं वो रेलेवेंट माने जाएंगे इन सिचुएशंस में, राइट। क्या आप लिखोगे? लिखो section seven, those facts those facts which are either occasion, cause and effect of fact in issue are relevant. क्या है? Relevant है। आगे आप लिखोगे, एक तो ये चौक का पाउडर जब नाक में पड़ता है ना, इचिंग होता है यार। तो आगे आप लिखोगे कि those facts which are connected to fact in issue, those facts which are connected to fact in issue, fact in issue वो क्या होंगे? रेलेवेंट माने जाएंगे इन सिचुएशंस में, are relevant in following situations, in following situations, right. अब पहला कहता है फैक्ट बीइंग ओकेजन, वो फैक्ट जो क्या है, ओकेजन की तरह है, राइट। दूसरा cause behind relevant fact और फैक्ट इन इशू, जो कॉज की तरह एक्ट करते हैं, cause behind fact in issue, ठीक है, ओके। आगे फैक्ट which shows effect, ऐसे फैक्ट जो इफेक्ट शो करते हो, जैसे ए और बी के बीच स्ट्रगल हुआ था जिसका प्रूफ हमें ग्राउंड्स पे दिखाई देता है, जो चीजें थी वो बिखरी हुई थी, ग्राउंड पे ब्लड स्टेन लगा हुआ था, तो ये क्या है, इफेक्ट है, राइट। तो तीस, तीसरा फैक्ट्स which shows effect और fact which provides opportunity for their occurrence, ऐसे फैक्ट्स जो अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करते हो एक्यूज्ड को क्राइम कमिट करने के लिए। जैसे वो पर्सन ये जान रहा था कि इसी टाइम पीरियड के बीच वो कॉन्स्टिपेशन के पिल्स लेने के लिए ड्रावर में जाता है और वहां से पिल्स लेता है, खाता है और सो जाता है। तो उसने इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाया, उन पिल्स को खाली करके उस बॉटल में पॉइजन रख दिया था और उसने उन पॉइजन को खा लिया पिल्स समझ के, और उसकी मृत्यु हो गई, राइट। तो which provides opportunity for occurrence, facts which provides opportunities for occurrence, facts constituting state of things under which they happened, right? Or facts constituting state of things under which under which they happened. तो ऐसे फैक्ट्स जो कॉन्स्टिट्यूट करते हो state of things under which they happened. अब जैसे मान लो अपॉर्चुनिटी का एक और एग्जांपल लेते हैं कि हमें पता है कि मिस्टर ए जो है वो हर रोज सुबह पाँच बजे वॉकिंग के लिए जाते हैं पार्क में। तो इन्हीं का कोई दुश्मन उसे जब ये बात पता चलता है तो उनका ये पर्टिकुलर एक्टिविटी उसके लिए एक अपॉर्चुनिटी की तरह रहता है और वो क्या करता है, रास्ते में ही उन्हें टपका देता है, राइट। तो ये कह रहा है कि सेक्शन सेवन के अनुसार कि देखो वो सभी facts which are either occasion, cause, effect of fact in issue क्या है, रेलेवेंट है। वो सभी facts which are connected to fact in issue वो रेलेवेंट माने जाएंगे इन फॉलोइंग सिचुएशंस। पहला कहता है फैक्ट बीइंग ओकेजन, फैक्ट जो ओकेजन की तरह हो, फैक्ट जो कॉज की तरह एक्ट करे behind fact in issue, right. Fact which shows effect, fact which provides opportunity for occurrence and facts constituting state of things under which they happened. ये है सेक्शन सेवन। अब देखो क्या जो टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन है वो रेलेवेंट माने जाएंगे, वो एडमिसिबल माने जाएंगे, वो एज ए प्रूफ कंसीडर किए जाएंगे, उसे हम समझ लेते हैं। तो टेप रिकॉर्डिंग कॉन्वर्सेशन के ऊपर हमारा एक केस है, Tape recording conversation, tape recorded conversation. देखो कह रहा है कि जो टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन होंगे उन्हें डिक्लेयर्ड किया गया है relevant under section six, seven and eight of this particular act and it is admissible in these grounds, right. तो ये कहा गया है कि जो भी टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन होंगे, जो भी टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन होंगे, tape recorded conversation has been declared, उन्हें डिक्लेयर्ड किया गया है, has been declared to be relevant. ये क्या होंगे? रेलेवेंट होंगे और एडमिसिबल होंगे, to be relevant and it is admissible, it is admissible under section six, seven and eight of law of evidence. तो टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशंस को रेलेवेंट माना गया है और एडमिसिबल माना गया है under section six, seven and eight of law of evidence on these grounds, in grounds के बेसिस पे, ऑन these grounds. कौन कौन से ग्राउंड्स हैं? पहले कहता है कि conversation is relevant to matter in issue, जो भी कॉन्वर्सेशन होगा वो मैटर इन इशू से रिलेटेड होना चाहिए। पहला, conversation must be confined to matter in issue, यानी जो कॉन्वर्सेशन हमारे पास टेप रिकॉर्ड के फॉर्म में है उसमें मैटर इन इशू से जुड़ा हुआ केवल कॉन्वर्सेशन होना चाहिए। दूसरा कहता है वॉइस is identifiable, आप जिस पे इल्जाम लगा रहे हो उसी का वॉइस होना चाहिए और ये आइडेंटिफाई हो जाना चाहिए। वॉइस मस्ट बी आइडेंटिफिएबल, उसकी पहचान हो जाना चाहिए। तीसरा, chance of erasing conversation are eliminated, और आप कोर्ट को ये एश्योरेंस दिला दो कि किसी प्रकार से कोई भी चीज इसमें एलिमिनेट नहीं किया गया है। तो इन ग्राउंड्स पे कोर्ट उस टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन को रेलेवेंट मान लेगा और एडमिसिबल मानेगा under section six, seven and eight of law of evidence. Chance of erasing conversation, chance of erasing conversation is eliminated.
ठीक है, यही चीजें कही गई थी इसमें। आप लिख लो, केस है आपका R M Malkani versus state of Maharashtra, R M Malkani versus state of Maharashtra, state of Maharashtra. तो अगर आपसे सर पूछते हैं वाइवा में कि बताओ क्या टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन को हम रेलेवेंट मानेंगे, तो आप कहोगे यस, टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन को रेलेवेंट माना गया है, एडमिसिबल माना गया है under section six seven eight of law of evidence on these grounds. पहला आप कहोगे कि conversation must be confined to matter in issue, दूसरा वॉइस मस्ट बी आइडेंटिफिएबल, और तीसरा chance of erasing conversation is eliminated. In grounds को अगर हम प्रूव कर देते हैं तो टेप रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन रेलेवेंट माने जाएंगे और एडमिसिबल होंगे, राइट। तो ये था section seven of law of evidence. देखो आप पूरे यूट्यूब पे देख लो, शायद ही इतना बड़ा लेक्चर इस पर्टिकुलर सेक्शन पे आपको मिले। अगर मैं भी चाहूँ तो मैं भी शॉर्ट लेक्चर बना सकता हूँ, लेकिन मेरा जो मोटिव है कि आपको लॉ इंटरेस्टिंग लगे, आपको सारे सेक्शंस अच्छे से समझ में आए, और भले ही वीडियोस थोड़े लंबे हों लेकिन आप वीडियोस को देखो तो एक प्रोडक्टिव जोन में रहो, राइट, आप कुछ सीखो। तो अगर ये एफर्ट्स आपको अच्छे लगते हैं, अगर मेरी मेहनत आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में अपने ओपिनियन, अपने थॉट्स ज़रूर शेयर करिए। Thank you, have a nice day.